तो अमेरिका में बर्फबारी से हालात खराब है, इस्रेल, टर्की में भी भारी बर्फबारी हो रही है, अब हम आपको जिस देश की रिपोर्ट दिखाने वाले हैं, उससे आपको हैरानी होगी, बर्फबारी की इस कहानी में अब साओधी अरब का नाम भी जुड़ चुका ह साओधी अरब, रेगिस्तान और गर्म मौसम के लिए जाना जाता है, लेकिन वहाँ पर आजकल कैसे ठंड से लोग ठिटुर रहे हैं, यह आप देखिए इस रिपोर्ट बर्फ से ढख चुका है रेगिस्तान, जहां रेत उरती थी, वहाँ बर्फ की बारिश हो रही है, जहां जुलसाने वाली कर्म हवाई चलती थी, वहाँ अब सर्द हवा बह रही है, उरती हुई धूल और गर्म धूप में रहने वाले उउट की पीट पर भी बर्फ जमी है साउदी के लोगों ने बर्फ बारी जरूर देखी है, लेकिन ऐसी बर्फ बारी पहली बार हो रही है, रेगिस्तान में बर्फ की बारिश होई, तो साउदी के लोगों ने इस मौसम में पूरी मस्ती करने का भी राधा कर लिया, लोग पिकनिक मनाने रेगिस्तान में पहु पूरी दुनिया में साउधी अरब के मौसम की तस्वीरे वायरल हो रहीं। साउधी अरब के मौसम विभाग ने आने वाले दिनों को लेकर चेतावनी जारी की है। मौसम विभाग ने कहा कि देश के कई हिस्सों में रात का तापमान और कम हो सकता है। साउधी अरब का असीर इलाका भारी बर्फबारी से सबसे ज़्यादा प्रभावित है। साउदी अरब के उत्तिरी इलाकों में पहली भी कई बार बर्फ बारी हुई लेकिन इस बार तो रेगिस्तान पूरी तरह से बर्फ में छिप गया साउदी के बाकी इलाकों में भी मौसम ठंडा है और बारिश हो रही